हालो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चानल और आज मैं आप सबको यह माइकरूम का ब्यूटिफुल सा माइकरूम का पेन पेंसिल होल्डर बनाना बताऊंगे यह दिए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेफ जरूर करिएगा फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने थ्री इंच की राउंड रिंग लिए है और इसकी उपर यहाँ पे देखिए दो मैंने यलो कलर के कॉट अटैज किये हैं और इन कॉट्स को मैंने सवा मीटर में कट किये हैं तो रिंग के उपर हम जितने भी कॉट स्टार्टिंग लगाएंगे सारे कौट से हमारे 9 मीटर के रहेंगे यह तरध के से कष्ट को double करना है और double करके रिंग के उपर हमें आराम से attach करना है इचैब डबल किया हुआ हिस्सा हमें רिंग के उपर attach करना है स्वा मुटर यानि एक मिटर पहले लेना है और सेंटी मिटर से हमें 25 तक काउंटिंग करना है सेंटी मिटर से उतने पर कॉट को कट कर लेना है यानि पहले वन मिटर लेके उसे बाद 25 सेंटी मिटर काउंटिंग करके कट कर लेना है तो इस तरह से यहां पर सवा मिटर तक का मैंने कॉट य तो फ्रेंड्स यहां पर मैंने सारे कॉट्स रिंग के उपर अटाइच कर दी है टोटल फ्रेंड्स यहां पर मैंने सवा मिटर के 24 कॉट्स यानि 24 कॉट्स यहां पर मैंने रिंग के उपर अटाइच किये हैं इसकी बाद friends नहीं, इस तरह से हमें 4 chord लेना है, और 4 quarts को लेते हुए, हमें simple square note से continue करना है, यानी 4 four chord लेते हुए, पूरा round हमें क्या करना है, simple square note लगाना है, 4 four chord लेके note लगाते जाएंगे, यह दीखी इस तरह से, आराम आराम से four four chord लेके और नॉट लगाते जाना है सो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने पूरा राउन सिंपल स्क्वेर नॉट लगाके कम्प्लीट कर लिया है पूरा राउन हमारा कम्प्लीट हो चुका है फोरफोर कॉड को लेके मैंने यहाँ पर पूरा नॉट लगाया है तो अभी यहां से देखिए friends क्या करना है 4-4 not का जो quad है इस तरह से हमें तीन भागों में divide कर लेना है यानि तीन भागों में बाट लेना है यह देखिए इस तरह से बाट लिया अब बाटने के बाद friends अभी not में हमें नीचे के तरफ फिर से not लगाना है तो अभी यहां पर friends यह जो not बने है उपर के तरफ इन दोनों not में से हमें इस तरह से 2-2 quads लेना है तो 4 quads हो जाएगा और इसे लेके simple square not यहां पर बना लेना है तो इस line में हमारा total 3 not बन के आएगा simple square not का तो यहां पर 1 not लगा लिया इस बाब फिर से अब इसके आगे एक और हमी आपे देखिए इस तरह से 4 quads को लेके एक और not बना लेना है तो अभी यहां पर 1, 2, 3 3 not बन गया पहले 4 फिर 3 उसके बाद अभी यहां पर 2 not बनेगा तो यहां पर से मैंने not में से 2-2 quads ले लिए उपर वाली not में से तो 4 quads मिल गया है अभी यहां पर फिर से हमें not बनाना है तो इस line में हम total 2 not बनाएंगे यानि 2 not बनाएंगे इस वाले line में यसे 4, फिर 3, फिर 2 लास्ट में 1 इस तरह का यहां पर not बन के आएगा तो 3rd वाले line में हमें 2 not बना लेना है यह देखिए 2 not यहां पर complete हो गया इसके बाद अभी यहां पर 4, 3 और इसके बाद 2 इतना complete करने के बाद अभी यहां पर friends लास्ट में 1 not आएगा यानि 1 not आजाएगा यह जो 2 not है उपर में उपर उन्ही में से quad लेके और लास्ट में 1 not बना लेना है तो अभी friends एक तरफ का हमारा not complete हो गया है अब दो तरफ के रहे गये हैं तो यहां पर भी हमें क्या करना है जैसे हमने यहां पर यह not बनाए हैं सेम हम यहां दोनों जग़ा भी बना लेंगे तो friends यहां पर देखिए यहां पर हमने complete कर लिया है नौट लगा के और यहां पर मैंने इस तरफ का एक design डाल दिया है तो यहां पर अभी क्या करना है यहां पर यह जो दोनों तरफ के जो नौट हैं लगे हुए इन में से ही मतलब starting से कॉड लेना है और यहां पर क्या करेंगे कॉड को पहले half कर लेंगे यहां तक और इस तरफ की जो half कॉड है इस वाले first वाले जो कॉड है उपर से आया उसकी उपर हम double time wrap करेंगे और इसी तरफ से दूसरे तरफ का भी हम first वाले कॉड लेंगे इसको और यहां तक half कॉड को double time first वाले कॉड पे wrap कर लेंगे जैसे यहां पर देख सकते हैं आप दूसरी तरफ मैंने first वाले कॉड लेके दोनों तरफ half हाफ कॉड को मैंने wrap करके design बनाया है उसी तरफ से यहां से भी friends first वाले कॉड लेके half कॉड को तूटू टाइम अच्छी तरफ से wrap करके ले लेंगे कॉड के उपर तो friends यहां पर देखिए half कॉड को मैंने एक तरफ का अच्छी तरह से wrap कर लिया इसी तरह से यहां पर फिर से कॉड हाफ कर लेना है और उपर वाला जो first वाला कॉड है उसको लेके यह half कॉड को हमें अच्छी तरह से टू टू टाइम रैप कर लेना है तो friends अभी यहां पर मैंने दोनों तरफ कॉड को अच्छी तरह से बढ़ाबर में रैप कर लिया है इसकी बाद friends इस तरह से हमें दो कॉड लेना है यानि दोनों तरफ से एक एक कॉड ले लेना है और इसमें हम बड़ी साइज की एक बिर्स डाल देंगे इस वाले दोनों कॉड में बिर्स पहले एक डाल देना है और यहां पर अभी क्या करना friends हमें एक बड़ा सा नौट बनाना है तो यह देखिए साइड से हमें क्या करना है पर में 4-4 कॉड लेना है बीच में हमें टोटल 6 कॉड छोड देने है और भीच का जो ऋर यह 6 कॉड है बीच में छोड के यह जो साइड वाले 4-4 कॉड है दोनों तरब इनको लेके हमें यहाँ पर simple square knot लगा लेना एक बड़ी size की यहाँ पर देखें total 6 chord है बीच के और यहाँ side में 4-4 chord है अब यहाँ पर यहाँ से एक knot बना लेंगे अच्छी तरह से simple square knot लगाना है बड़ी size में बन जाएगा यहाँ पर इस तरह से अच्छी तरह से chord को हमें जब भी knot लगाए तो chord को बराबर में पकड़ना है इससे knot हमारा अच्छी तरह से finishing के साथ आ जाएगा तो इस दिखें इस तरह से और आम से यहाँ पर knot बना लेना है अब यहाँ पर क्या करना है एके chord को जो बीच का जो chord है एके chord को अच्छी तरह से बराबर में खीच लेना है आगे के तरव तो यहाँ पर इसकी finishing जो chord की अच्छी आ जाएगी तो इस तरह से यहाँ पर बीच में मैंने एक knot लगा दिया है friends इसकी बाद अभी क्या करना है यहाँ पर दिखी ऊपर से जो यह chord आया है मतलब जिसके ऊपर मैंने half chords को wrap किया था उसे ही लेना है और यहाँ पर 1,2,3,4,5,6 टोटल यहाँ पर 6 chord है तो पहले क्या करना है friends दोनों तरफ हमें two two chords side कर लेने है बीच का जो two chord है उसमें देखी एक beats डाल दिया रैड कलर का और अभी यहाँ से friends यहाँ से chord को beats के बाद half कर लेंगे और first वाला जो chord है उसके उपर अभी half chords को हमें अच्छी तरह से two two time wrap करके लेना है तो friends अभी फिर से दूसरी तरफ आ जाना है यह उपर वाला chord आया है इसके उपर हम यहाँ पे फिर से double time half chords को wrap कर लेंगे जैसे पहले वाले में किया है तो half chords यहाँ पे अच्छी तरह से wrap कर लेना है तो friends यहाँ पे अभी देखिए दूनों तरफ मैंने chords को half कर लिये है अभी एक तरफ का रह गया है तो यहाँ पे भी starting वाला chord है उसको लेना है और half of chords को wrap करना है जैसे यहाँ पे किया है उसके बाद क्या करना है बीच में एक knot बना लेना है और फिर यहाँ पे side से दोनों तरफ wrap करके ले लेना है तो अभी knot यहाँ पे देखिए complete हो चुका है total three knot बन के आया है बड़ी size का और इसके बाद friends यहाँ पे knot के बीच में मैंने इस तरह का बीच में knot बना के simple square knot का उसको भी मैंने wrap किया है side से तो जैसे अभी यह दो जो knot बने है इनकी बीच में जो cord बचा है तो अभी यहाँ पे हमें क्या करना है friends यह देखिए cord को पहले half कर लेना है और यहाँ से यह देखिए starting से cord ले लेना है और इसके उपर अभी यह जो half cords हैं इनको हम two to time अच्छी तरह से पहले wrap करेंगे अभी friends दूसरी तरह पाजाना है एक तरप का cord wrap कर लिया है और यह देखिए half cord तक wrap करना यानि starting का cord लेके half cords को wrap करेंगे अभी friends यहाँ पर दोनों तरप मैंने cords को यानि half of जो cord हैं तो इनको wrap कर लिया है यह देखिए इस तरह से दोनों तरप wrap हो चुके बनाना है तो इसी तरह से side से दो-दो cord ले लेके और पहले नॉट बराबर में बना लेंगे तो friends यहाँ पर not complete हो गया है पहले 1 फिर 2 फिर 3 इस तरह का नॉट बना लिया इसके बाद अभी यहाँ पर क्या करना है friends जो 3 नॉट है इन में से पहले 3 नॉट के बाद हम 2 और फिर 1 इस तरह का नॉट यहाँ पर बनाएंगे तो अभी फ्रेंड्स यहाँ पर लास्ट में फोर को लेके वन नॉट बना लेंगे तो इस तरह से यह चौकोन में जो डिजाइन है बनके यानि नॉट कंप्लीट हो जाएगा तो अभी इतना कंप्लीट करने एक बाद देखिए friends च कोड्स के उसे लेना है और यहाँ फिर से यह कौड्स को हाफ कर लिया है इसकी उपर जो उपरवाल ऐसा को अच्छीतर से लेना अच्छीतर से करेंगेIGHT watts को अभी फिर से दूनों तरफ हमें बराबर में करना है यहाँ पर इस के उपर हाफ Ủ को रैप किया था इसके उपर भी यहां पर हाफ को यश्iska को डाप करके ले ले लेना है तो friends ,अवemy यहां पे मैंने देखिए चाथ कोनी में नॉट लगाने historic बाद तीनों तरफ साइड साइड से जो कॉर्ड था हाफ हाफ कॉर्ड उसको रैप करके और पूरा देखिए उपर का डिजाइन मैंने कंप्लीट कर लिए अभी नीचे के तरफ फिर से हमें नॉट सिंपल स्कॉर्ड नॉट यानि कंटीन्यू करना है तो यहां पर देखिए ज एक नॉट बना लिया सिंपल स्कॉर्ड नॉट का इसकी बाद फ्रेंड अभी यहां पर देखिए नॉट में से दो कॉर्ड लेना है और साइड वाले दो कॉर्ड लेके यहां पर फिर से सिंपल स्कॉर्ड नॉट लगाना है तो इसी तरह से फ्रेंड नॉट में से दो कॉर् इंपर स्क्वेर नॉट बराबर में यहां पर तीनों तरब लगा के कम्प्लीट कर लेंगे तो फ्रेंड्स यहां पर मैंने बराबर में तीनों तरब नॉट लगा के और एक बराबर में कम्प्लीट कर लिया है नॉट को लगा के और यहां पर फिर से यह जो डिजाइन बना है यहां पर जो उपर के दरब से दो कॉड आए हैं यहां पर भी हमें नॉट बना लेना है तो तो इस तरह से पूरा इतना complete कर लिया friends और अभी यहाँ पर एक बराबर में सारे देखिए सारे बराबर में मैंने यहाँ पर नॉट लगा लिये हैं इसी तरह से हम नॉट को क्या करेंगे नीचे के तरफ और बना लेंगे तो friends यहाँ पर मैंने नीचे के तरफ two line simple square knot लगा के और complete कर लिया है और इसके बाद यह 3 इंच की जो round ring है यानि उपर वाली जो ring है उसी के बराबर की तो नीचे फिर से हमें क्या करना है बेस के लिए एक और ring अटाच करना है तो यहाँ पर इस तरह से ring को बीच में रखना है कोड के और एक कोड को उठाके और two two time हमें ring के उपर कोड को अच्छी तरह से wrap करना है अगर आप इस cup की size और बड़ी चाहते है तो यह से नीचे मैंने दो line simple square knot लगा है वैसे आप एक दो line और बढ़ाएंगे तो यह जो cup है और बढ़ा हो जाएगा कि अच्छी लग रहे है और यहां पर पूरा कप बनके complete हो चुका है और यह डिजाइन भी अच्छी लग रही है इसकी बार friends अभी नीचे के तरफ आ जाना है तो ring के उपर जो cord attach किये हैं तो इसकी नीचे का जो हिस्सा है उसको अभी हमें pack करना है तो एक cord ले लेंगे कोई भी cord लेना है हमें बड़ी size जो लगे उसको ले लेना है और अभी यहां पर friends क्या करना है इस cord पे जो हमने लिया इसकी उपर यहां पर जितने भी cord है सभी को हमें one one time अच्छी तरफ से wrap करना है एक एक बार हमें cord को wrap करना है इस तरह से पूरे round में सारे cords को एक एक बार इस तरह से wrap कर लेना है आगी करना है तो फ्रेंड्स एक राउंड यहां पर कम्प्लीट हो गया है सारे को राउंड करके और हमें पूरा राउंड जब तक कम्प्लीट नही होता है तो एक लू दो करूंड है और लिच्छ को राउंड करना है और एक बात फ्रेंड से और ध्यान रखना है जो हमने स्टार्टिंग से जो कॉड उठाया है फर्स्ट वाला जिसके उपर हम सारे कॉड्स को रैप करने वही कॉड हमारा इंडिंग तक जाएगा तो उसको हमें बीच में बिल्कुल नहीं छोड़ना है सो फ्रेंड्स अभी यहाँ पे नीचे का जो हिस्सा है वो पैक हो चुका है जो मैंने कॉड कट किये सीजर से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बचा हुआ है तो इन्हें क्या करना है लाइटर की मदस से इन्हें हलका हलका सा मैल करके और अच्छी तरह से यहीं पे हमें इसको को दबा देना है तो यह निकले गा नहीं इस तरह से ऐहाँ पे लाइटर से मैल करते हुए कौड को दबा देना है तो फ्रेंज यहां पर पूरा नीचे का हिसा अच्छी तरसे पैक हो गया है और यह जो पेन-पेंसील होल्डर है बनके फ्रेंज कंप्लीट हो गया है एकदम निव पैटरन में निव डेजाइन में फ्रेंज यह दि आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज व अब आईएगा आगे के वीडियो के लिए सो थैंक यू फर वाचिंग बाई बाई